असलाम लेकुम गाइस विल्कम बैक टू मैं चैनल तो आप सब कैसे हो आप सब ठीक होगे अलाम दिल्ला में भी ठीक हूँ तो गाइस अभी शाम के चार बज़रे थर्सदे का दीने बड़ा अच्छा दीने बड़ा मुबारक दीने तो आज सुबह से मेरा माइंड नहीं सेट क्या था कि आज मुझे वीडियो बनाना है तो फिर अचानक से मतलब कुछ याद आ गया तो मैंने सोचे चलो फिर मैं आपके साथ शेर करती हूं और दुनिया को बताती हूं कि आज मैं मेरी अम्मी पापा और हुरैन की दादी मतलब मेरी सास के नाम पर मेरी नियास करवाई है तो मैं अभी फ्रीवी हूं तो यह मैंने निकाला है गाइस मेरी मतलब एक ही पोटला यह अच्छा बड़ा पोटला है खाने का पुलाओ का मतलब उनको तो मैं एक ही पहुचती है ना गाइस इस आले सब आपके लिए किसी गडीब के पेट में जाएगा उसकी जो भी कि आफ आफ दिशहर से अपने दिल रखने वाली चीजने होते हैं किसी के साथ मतलब ब та बताने जनीrons है पोल देपिल नेकी चुपा के करो नहीं अच्छा है यह पयला दिखावे का जमाना है शोचल मीडिया का जमाना है तो हर चीज़ जब दिखावा होता है तो इस चीज़ का क्यों नहीं दिखावा तो मुझे किसी ने सवाल किया था कि जब से तेरी अम्मी का इंतिकाल हुआ है तब से तुने कितनी बार नियास करवाया है तो मुझे ने जब क्रभाई तुनि नियाज कप करवाई तो मदलब जब मैं नियाज करवाओं तो मैं ढोले के कि अज मैं अपनी टोथीगिन नाम के नियाज करवा रहे हूं अपने सास की नाम guerre भी यह कि एड मींस मुझे समझ में आगे कि ये शोशल मीडिया का जमाना है दिखावे का जमाना है तो चलो ठीक है शौफ कर देते हैं बता देते हैं कि भाई मैंने आज नियास करवाई है कुछ लोग ऐसा कहते हैं मतलब घर वाले तो नहीं है बहारी वाले जिनको जो घैर कुन है ना उनको जादा चैर भी होती है तो मुझे से कहते हैं अरे उसके माबाप तो मर गए वो तो कभी याद नहीं करती है अरे मैं याद करूंगी तो मैं तुमको बता कि याद करूंगी वह सोचो ना तुम मेरा छोड़ो तुम अपना देखो कि तुम्हारे घर में जितने मरूमीन मैं, तुम किनको याद करती हो कितना याद करती हो तुम तो ये डून्या कैसी है न है कि बस kososcope ऐसे करेगी मगा लें नहीं देखेके कि ये बागी आना मतलब बताना जरूरी था कि भाई मैं नियास करवाती हूं और अलहमदुलिल्लाइ जब से मैं गवंडी शिप्ट यू तो कंटीनियू मैं करवा रही हूं और यहां पर मैं बीना इजाज़त एक बात आपको बता रही हूं बीना परमीशन मेरे भाई की कि मेरे भाई ने कंटीनियूसली जब से मैं तो मुझे शेर करना पड़ा उसको बताना पड़ा अब ये बात बताने के लिए मुझे थोड़ी डाट भी पड़ेगी मेरे भाई की तरफ से कि तुने क्यों बोल दी लेकिन अब क्या करू जब मतलब लोग सबूत मांगते हैं हमारी महबत का तो बताने ही पड़ताने तो नहीं पर भी बख्षवाओगे तो भी दुनिया के किसी कोने में भी बख्षवाओगे न तो भी मतलब उसका सवाब उसको मिलेगा मरूमीन को अगर हम यह चाहेंगे कि मैंने गवंडी में पढ़वाया और मैं जाके कब्रस्थान माहिम कब्रस्थान में जाके मैं क memb अलब तो आएक किसी किसी का वालोerschका किया था तो मुझे थोड़ा लगा जब ब्ख लोरा हो किये नियास कर लूं तो मिइंकों इनको मिन पशन करूं कि में क्या कर रही हूं कि नहीं कर रही हूं तो इसके लिए लिए गाईस मुझे मुझे बताना पड़ा वह हूं स्वर मांगते कि तुम्हें कितनी नियास करवाई है कितना इसाले सवाप करवाया महबत का महबत तो दिल में बसती है ना मगर वो आजकल दिखावा का जमाना है तो चलो ठीक है मैंने भी शोचल मीडिया का इस्तेमाल कर लिया तो गाइस वीडियो में मेरी यही है और यही हो गया थोड़ा सा लंबा वीडियो बागे में क्या ही इसको कंटीनिव करूँ क्योंकि मुझे भी उरेन को यह देखे खाने के लिए बैठी है मेरी बची पुलावी रंडा हो गया है तो मैं इसको खिला दूँ और फिसके बाद हम मा बैटी खा ले फिर मैं इसको टूशन छोड़ कर रहा हूं उसके बाद भी मेरा थोड़ा सा काम बचाय करने के लिए तो आज की वीडियो को मैं स्टार्ट करके मेरी वीडियो अच्छी लग कि तो प्लीज लाइक कर देना शैर करदेना और अच्छे अपने अच्छेके कमेंट को प्लीज कमेंट वउक्स में में इंशन करनाmedim और गारीज अगर मेरे चैनल को तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना चलिए बाई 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 आला हाफीज खुदा हाफीज दुआओं में याद रखना